दो शेयर्स आपके लिए लेके आया हूं, दोनों शेयर्स का डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे कि हम इन स्टॉक्स के ऊपर बेट क्यों लगा सकते हैं, ऐसी क्या कंडीशंस हैं, ऐसे क्या इशारे हैं जो हमें कह रहे हैं कि हाँ ये स्टॉक आने वाले समय में एक जैकपॉट हो सकते हैं। हो सकता है इनकी चाल बहुत अच्छी हो, हो सकता है ये वही शेयर्स हों जो आपके पुराने लॉसेस कवर करके दें, हो सकता है ये वही शेयर हो जिसकी आपको तलाश थी और ये वीडियो आपके काम आने वाला है। दोस्तों ये चार्ट आपके सामने है, प्रमोटर की होल्डिंग है परसेंटेज में। दोस्तों प्रमोटर अपना माल लगातार बेच रहा है इकतीस दो हज़ार अठारह से, और एज ऑन डेट जो अभी क्वार्टर बीता है तीस सितंबर को जो क्वार्टर खत्म हुआ है दो हज़ार बीस में, उसकी हम बातें कर रहे हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर अपनी इक्विटी बेचता नजर आ रहा है। बहुत सारे एनालिस्ट, बहुत सारे जानकार ये भी कहेंगे कि जब प्रमोटर को अपनी इक्विटी पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो हम क्यों खरीदें। सही बात है, इसमें भी कोई गलत बात नहीं है। दोस्तों मैंने अपने शेयर मार्केट के इतने साल के अनुभव में ये पाया है कि कई बार प्रमोटर अपना शेयर दे रहा होता है, वो इधर से उधर हैंड चेंज कर रहा होता है, कुछ कंडीशंस पे वो स्मार्ट मनी के साथ में या FIIs के साथ में वो प्ले कर रहा होता है। पब्लिक को दिखाया जाता है कि प्रमोटर ने अपना माल बेच दिया, बट उसको खरीद कौन रहा होता है? या तो देखिए प्रमोटर बेच रहा है और खाली पब्लिक खरीद रही हो तो, तो फिर उस शेयर में नहीं हाथ डालना चाहिए। बट अगर प्रमोटर बेच रहा हो और इंस्टीट्यूशंस या FIIs या FPIs खरीद रहे हो तो वो एक अलार्मिंग सिचुएशन हो सकती है, वो एक ऐसा संकेत हो सकता है कि ये शेयर किसी ऐसे हाथ को दिया जा रहा है जो चलाएगा, इसके भाव को बढ़ाएगा, बाद में प्रमोटर अपनी इक्विटी वापस ले लेगा। दोस्तों शेयर बाजार के बहुत सारे गेम्स हैं, ये इन गेम्स को कोई भी आज तक समझ नहीं पाया, हमारे आपके बस की उतना समझना नहीं है, बट हाँ मोटे मोटे सरसरी तौर पे जितना समझने की कोशिश कर सकते हैं हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। इस चार्ट से तो देख के लगता है कि प्रमोटर अपना माल बेच रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। म्यूचुअल फंड क्या कर रहा है दोस्तों? म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। देखिए अभी बीते क्वार्टर में म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग को बहुत जबरदस्त तरीके से बढ़ाया है। वहीं अगर FIIs की होल्डिंग को देखिए दोस्तों, कमाल की परसेंटेज है, सुपर बाइंग, सुपर बाइंग हो रही है, FIIs माल खरीद रहे हैं, बहुत जबरदस्त तरीके से माल खरीद रहे हैं। तो ये एक सिचुएशन है जो मुझे बंधन बैंक को इन्वेस्ट करने की तरफ अट्रैक्ट करती है। जी हाँ, ये सबसे बड़ी अलार्म दोस्तों, कोई भी शेयर अगर FIIs के हत्थे चढ़ जाए, अगर उनकी नजर में आ जाए और वो खरीदारी शुरू कर दें तो उस शेयर को भागने से कोई रोक नहीं सकता। और अगर किसी शेयर में से FIIs अपनी इक्विटी बेचना शुरू कर दे, जैसे FIIs जब माल बेचते हैं तभी तो बाजार गिरता है दोस्तों, म्यूचुअल फंड वाले तो फिर भी खरीदे रहे होते हैं हमेशा, म्यूचुअल फंड के खरीदने से भी या रिटेल के खरीदने से कभी बाजार भागता नहीं है। सिर्फ जो अच्छी बाइंग या बड़ी क्वांटिटी की बाइंग या बड़ी क्वांटिटी की सेलिंग FIIs की आती है उसी से बाजार हिलता है ऊपर या नीचे। अब जब शेयर में FIIs एंटर कर रहे हैं, जहां दुनिया बेच रही थी, अगर आप इसको देखेंगे मई 2018 से लगातार बाइंग में ही है, पिछले दो साल से, दो साल से ज्यादा का समय हो गया है FIIs इस शेयर को खरीद रहे हैं। इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग भी बढ़ी है दोस्तों, लगातार पिछले दो सालों में, गत सालों में ये होल्डिंग बढ़ रही है। मतलब एक नजर से देखा जाए प्रमोटर माल बेच रहा है, दूसरी नजर से बाकी लोग खरीद रहे हैं। खरीदने वाले कौन है? आप और हम नहीं, रिटेल नहीं खरीद रहा है, FIIs खरीद रहे हैं, इंस्टीट्यूशंस खरीद रहे हैं, म्यूचुअल फंड खरीद रहा है। मतलब ये एक अच्छा अलार्म है दोस्तों, ये अच्छा संकेत है। दोस्तों फाइनेंशियल्स आपके सामने रख रहा हूं, ये आप किसी भी गूगल करेंगे तो बहुत सारे फाइनेंशियल वेबसाइट्स मिल जाएंगे, सभी चार्ट सब डेटा आपको मिल जाएंगे। ये सब मैंने डेटा नहीं बनाया, पब्लिक डोमेन में अवेलेबल डेटा है।
यहाँ पे देखिए, अगर इंटरेस्ट, एक बैंक का इंटरेस्ट इनकम होती है, अगर पिछले क्वार्टर्स को देखा जाए तो मार्च एंडिंग क्वार्टर में जहां अट्ठाईस करोड़ के आसपास का इनको इंटरेस्ट अर्न था, इंटरेस्ट इनकम थी, वहीं जून 2020 में बढ़ते बढ़ते तीस तीन हज़ार अट्ठारह करोड़ की हुई और उससे आगे बढ़ के लगातार दो क्वार्टर से लगातार बहुत अच्छा इंटरेस्ट इनकम में ग्रोथ है, थ्री वन नाइन सेवन करोड़ के हो गए हैं बढ़ के। अदर इनकम थोड़ी सी गिरी है हल्की फुल्की। टोटल इनकम को देखा जाए तो वो बढ़ी है 3404 करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार पाँच सौ उन्यासी करोड़ के आसपास में। खर्चे भी बढ़े हैं बैंक के। ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखा जाए तो पंद्रह सौ चौरासी करोड़ से सोलह सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास बढ़ा है और प्रॉफिट बिफोर टैक्स 735 करोड़ से 1233 करोड़, बहुत ही शानदार। टैक्स बढ़ा, टैक्स पे किया, अच्छी बात है, कमाई होगी तो टैक्स तो पे करेंगे ही करेंगे। नेट प्रॉफिट भी पाँच सौ उनचास करोड़ से बढ़ के 920 करोड़ के आसपास का शानदार रिजल्ट पोस्ट किए इन्होंने। अब देख लेते हैं एनपीएस। किसी बैंक के एनपीएस को देखना बहुत जरूरी है। क्या एनपीएस बढ़ रहे हैं, क्या एनपीएस घट रहे हैं? अगर बैंक के एनपीएस बढ़ रहे हो तो एक अलार्म होता है, एक नेगेटिव संकेत होता है। बट अगर किसी बैंक के एनपीएस घट रहे हो तो एक अच्छा संकेत है दोस्तों। चलिए देखते हैं। ग्रॉस एनपीए जहां एक हज़ार छह करोड़ के थे, घट के आठ सौ तिहत्तर करोड़ के रह गए। ग्रॉस एनपीए की परसेंटेज भी घटी है। परसेंटेज वाइज अगर देखिए 1.43 से 1.18 अच्छा है। नेट एनपीए 335 करोड़ से दो सौ बासठ करोड़ के, मतलब रिकवरी हो रही है, बैंक रिकवरी कर रहा है। वही परसेंटेज टर्म्स में 0.48% से 0.36%। बैंक पहला शेयर रहा और दूसरा शेयर इस कड़ी में है एक्सिस बैंक। चलिए एक्सिस बैंक के ऊपर नजर डालते हैं, क्या एक्सिस बैंक भी ऐसे ही कुछ संकेत दे रहा है। चलिए दोस्तों, एक्सिस बैंक के चार्ट आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं और यहां भी दिखाई दे रहा है कि एक्सिस बैंक से प्रमोटर निकल रहे हैं। एक्सिस बैंक के प्रमोटर भी अपना माल बेच रहे हैं। बट आगे अगर देखें तो ये चार्ट रिवर्स होता दिखाई देता है। अगर म्यूचुअल फंड की होल्डिंग को देखा जाए तो वो बढ़ रही है, इंस्टीट्यूशन holdings को देखा जाए तो वो भी बढ़ रही है और FIIs की होल्डिंग भी लगातार बढ़ती दिखाई दे रही है। पिछले दो क्वार्टर में वो बढ़ी है वहां से, तो ये एक अच्छा संकेत दिखाई देता है। और अब देखते हैं इसके फाइनेंशियल्स को। फाइनेंशियल्स क्या कह रहे हैं, क्या कुछ ऐसा साइन है वहां पे हमारे पास जो हमें एक्सिस बैंक को ठीक ठाक सा दिखाई देता है। दोस्तों अगर बैंक की बात की जाए, बैंक की इनकम की बात की जाए, इंटरेस्ट इनकम तो हालांकि थोड़ी सी गिरी है पिछले क्वार्टर से, बट अदर इनकम इनकी बढ़ी है। छब्बीस सौ बासठ करोड़ से अदर इनकम बढ़ के हुई है चार हजार एक सौ सैंतालीस। दोस्तों पैसा आना चाहिए, पैसा आएगा तो इनकम बढ़ेगी और इनकम बढ़ेगी तो वो एक अच्छा संकेत होता ही होता है। टोटल इनकम को देखा जाए तो उन्नीस हजार चार सौ इकसठ करोड़ से बढ़ के बीस हजार चार सौ छियालीस करोड़ के आसपास हो गई है। एक्सपेंडिचर्स में गिरावट आई है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखिए कितना शानदार बढ़ा है, पांच हजार आठ सौ निन्यानवे करोड़ से देखा जाए सात हजार एक सौ छप्पन करोड़, मतलब पिछले क्वार्टर से इससे एक बढ़ोतरी दिखाई है। और यहाँ पे देखा जाए प्रॉफिट बिफोर टैक्स चौदह सौ अट्ठावन करोड़ से बढ़ के पच्चीस सौ पचास करोड़ और टैक्स पे किया है सात सौ करोड़ का, अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट बढ़ा है ग्यारह सौ आठ करोड़ से अठारह सौ उनचास करोड़, बहुत ही शानदार शानदार रिजल्ट रहे हैं। जहां मार्च में जहां मार्च में ये बैंक लॉस में था दोस्तों, 1250 करोड़ के लॉस में था, वहीं 1850 करोड़ के प्रॉफिट में ये एक टर्न अराउंड स्टोरी दिखाई देती है, ये एक टर्न अराउंड पॉइंट दिखाई देता है कि बैंक ऐसा क्या कर रहा है जिसकी वजह से बैंक लगातार नेगेटिव से एकदम पॉजिटिव में आके खड़ा हो गया। दोस्तों ऐसे बैंक के ऊपर नजर रखना बहुत जरूरी है। स्टॉक वॉच लिस्ट में डाल लीजिए, इस पे सर्च कीजिए, स्टडी कीजिए, हो सकता है ये आपके पोर्टफोलियो की शक्ल बदल के रख दें। दोस्तों इस महीने के अंत में हमारी मुंबई क्लास है, उसके बाद दिल्ली क्लास, फिर हमारी कोलकाता, अहमदाबाद और पुणे क्लासेस है। नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल करके अपनी बुकिंग करा सकते हैं। और हाँ, कोरोना के टाइम पे सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखा जाएगा, तो इसलिए भीड़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी नहीं होने वाली है। हम बहुत ज़्यादा लोगों को वेलकम नहीं करने वाले इस टाइम पे, बहुत ही लिमिटेड गैदरिंग के साथ हम काम करने वाले हैं। तो जो भी सीरियस प्लेस है अपनी बुकिंग ऑन रखे। 10 तारीख के आसपास एक और अनाउंसमेंट होगी। हमारी बहुत सारी सीट्स ऑलरेडी बुक हो चुकी हैं, तो इसलिए जल्दी कीजिए जिसको भी करना है, क्योंकि बाद में शायद हो सकता है हमें आपको मना करना होगा। हम कोरोना के चक्कर में बहुत ज़्यादा लोगों को एंटरटेन इस टाइम नहीं कर पाएंगे। चलिए चार्ट पे देख लेते हैं बंधन बैंक और एक्सिस बैंक कैसे दिखाई देते हैं, यहाँ क्या स्थिति बनती दिखाई देती है। बंधन बैंक को देखेंगे तो जहां मार्च के आसपास में इसने डेढ़ सौ रुपए के आसपास का लो लगाया और अब वापस में तीन सौ तीस रुपए के आसपास चल रहा है। आप कह सकते हैं डेढ़ सौ रुपए से तीन सौ तीस रुपए हो गया। दोस्तों FIIs ने अपनी जो पोजीशंस बढ़ानी स्टार्ट की, सितंबर क्वार्टर से बढ़ानी स्टार्ट की, ढाई सौ रुपए के भाव से बढ़ते बढ़ते शेयर तीन सौ उनतीस के आसपास आ गया। टेक्निकल टर्म्स पे अगर देखने की कोशिश की जाए तो यहाँ पे एक छोटा सा एक रेजिस्टेंस फेस करता दिखाई दे रहा है तीन सौ तीस के आसपास में। यहाँ से ऊपर चलता है तो एक टफ रेजिस्टेंस फेस करेगा तीन सौ अट्ठानवे रुपए के आसपास, चार सौ रुपए के भाव के आसपास में, और जैसे ही वो क्रॉस होगा तो चार सौ पचास रुपए के आसपास ये एक साल के अंदर जा सकता है। तो मुझे लगता है एक साल के अंदर में यहाँ से अपसाइड कम से कम एक सौ बीस रुपए के आसपास का अपसाइड है। तो मोटा मोटा अगर देखा जाए तो thirty two thirty five percent के आसपास की ग्रोथ यहाँ दिखाई देती है। तो एक साल में तीस पैंतीस परसेंट की ग्रोथ अगर किसी शेयर में मिल सकती है तो बहुत ही शानदार है। दोस्तों अगर FIIs किसी का हाथ पकड़ ले तो एक टाइम पे शेयर साढ़े सात सौ हुआ करता था, सेवन फोर्टी थ्री के आसपास का इसका हाई है। तो अगर चार सौ रुपये पाँच सौ रुपये भी हो जाए कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस शेयर पे नजर बना के देखिए क्या हो सकता है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, बट हाँ ये शेयर आपकी लिस्ट का हिस्सा बन सकता है। चलिए देखते हैं एक्सिस बैंक चार्ट पे कैसा दिखाई देता है। दोस्तों चार सौ भी एक्सिस बैंक काफी अट्रैक्टिव दिखाई देता है। मार्च के लो लगाने के बाद में एक अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाई दिया, सभी शेयर्स में दिखाई दिया, इसमें भी दिखाई दिया है, बट यहाँ पे एक ऐसे जोन को हिट कर रहा है जहां पे एक सप्लाई का सामना उसको करना पड़ सकता है। बट हाँ पाँच सौ चालीस रुपए को अगर अच्छे से डिसाइसिवली क्रॉस करता है, वॉल्यूम के साथ क्रॉस करता है, तो आने वाले टाइम में साल भर में सवा छह सौ, साढ़े छह सौ के रेट यहाँ भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे भी मोटा मोटा एक आराम से बीस परसेंट के या पंद्रह से बीस परसेंट का रिटर्न आपको साल में मिल सकता है। तो दोस्तों जो कंजर्वेटिव और ठीक ठाक से रिटर्न चाहते हैं, ये दोनों शेयर आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा बन सकते हैं। बट स्पेशल स्पेशल जो नोट है that is the FIIs attraction on these both stocks. दोस्तों जब FIIs किसी शेयर में घुस जाते हैं तो वो शेयर को कहीं से कहीं भी लेके जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक्सिस बैंक और बंधन बैंक आपके लिए, और आने वाले टाइम पे और कौन से शेयर्स पे एनालिसिस की जाए प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कीजिए। आपके जो बेस्ट कमेंट्स होंगे उनको चूज किया जाएगा, उसके ऊपर वीडियो शूट की जाएगी, आपके लिए वो शेयर्स मैं जरूर लेके आऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।